हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। प्यारे दोस्तों, मैंने सोचा कि देखो, अपडेट तो मैं आपको डेली डेली देता ही रहता हूँ, क्यों ना इस चैनल के ऊपर competitive exams के रिलेटेड क्लासेस स्टार्ट की जाए। और क्लासेस ऐसे नहीं कि मतलब ऐसे नहीं कि स्टार्टिंग से हाई फाई क्लासेस स्टार्ट की जाए, स्टार्टिंग से आपको हाई फाई तरीके से पढ़ाना स्टार्ट कर दूँ, नहीं, बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल जीरो लेवल से। जो कहता ना कि सर हमारा तो दूर दूर तक reasoning से कोई नाता नहीं है, उसको भी reasoning सिखा दूंगा, इस बात की मेरी गारंटी है। पर आपका सपोर्ट, गाइडेंस और प्यार चाहिए, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। आप अगर रेगुलर क्लास लगाओगे ना, आपको एक महीने के अंदर अंदर उसमें आप खुद के अंदर इंप्रूवमेंट देख पाओगे। ठीक है, आज मैं जो टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ वो है missing number, यानी कि जिसे अपने बोलते हैं लुप्त संख्या। देखो, reasoning बेसिकली क्या होती है, reasoning के कितने पार्ट हैं, उसकी मैंने इस चैनल के ऊपर प्रॉपर क्लासेस लगाई हुई है। उसकी आपको इस चैनल पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप लोग वहां से जाकर के reasoning प्लेलिस्ट में वीडियोस देख सकते हो, आपको सारा कुछ पता लग जाएगा। आज हम लोग बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं और बेसिक से स्टार्ट हमारी जो क्लास हो रही है, क्लास नंबर एक, आपको ऐसे क्लासेस अब डेली मिलती रहेगी और इधर आपको क्लासेस के नंबर दिखाई देते रहेंगे। जैसे मान लो ये जो प्लेलिस्ट में सेव हो जाएगी, कोई बच्चा अगर बाद में देखना चाहेगा तो यहाँ पे आपको दिखता रहेगा भी ये क्लास पहली क्लास होगी, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी। और यहाँ पे जो चैप्टर हम लोग स्टडी करेंगे उसके बारे में यहाँ पे लिखा होगा। जैसे अब आज हम स्टडी करेंगे missing number, और बिल्कुल जीरो लेवल से, दोस्तों मैं फिर आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल जीरो लेवल से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं क्लास को। देखिए यार, अपडेट देना तो एक मतलब नॉर्मल काम है, उसमें वो तो चलता ही रहेगा कि हाँ अपडेट आया मैंने आपको दे दिया, लेकिन कुछ क्रिएटिविटी, कुछ ऐसा जिससे कि आपका नॉलेज थोड़ा बढ़े। तो मैंने सोचा कि चलो आपके लिए क्लासेस स्टार्ट करते हैं। अगर आपका reasoning classes पे अच्छा रिस्पॉन्स आता है, अच्छा रिस्पॉन्स इन the sense कि मान लो आप सारी क्लासेस अटेंड करते हो और आप अच्छे से कमेंट करते हो, जो मैंने आपको होमवर्क दिया है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके उसका आंसर देते हो, क्वेश्चन हल करते हो, तो हम लोग धीरे धीरे maths, जीके इनकी भी क्लासेस स्टार्ट करेंगे। ये मेरा आपसे प्रॉमिस है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं missing number chapter first, reasoning class number एक, लुप्त संख्या के बारे में स्टडी करते हैं। देखो, लुप्त संख्या, missing number, लुप्त संख्या के नाम से जिसको जाना जाता है, आखिर क्या है ये फंडा, आखिर कैसे इसको जो है लगाया जाता है। देखिए, missing number का मतलब है कि कोई भी आपको एक संख्या दे देगा, कोई भी एक संख्या का जोड़ा दे देगा और उस जोड़े में आपको एक संख्या ऐसे प्रश्नवाचक जो चिन्ह है वो दे देगा आपको। ठीक है, वहां पे आपको प्रश्न ऐसे खड़ा कर देगा और वहां पे आपसे पूछेगा कि यहाँ पे कौन सी संख्या आने वाली है। देखो दोस्तों, बेसिकली जो missing number है ना वो लॉजिकल चैप्टर है, वो लॉजिकल चैप्टर है। इसमें आप लोग जितना ज़्यादा लॉजिक लगा सकते हो, लॉजिक का मतलब क्या होता है, तर्क। जितना ज़्यादा आप लोग तर्क लगा सकते हो उतना आपके लिए फायदेमंद रहेगा।
कैसे? जैसे मैंने यूं कह दिया कि दो का चार के साथ क्या संबंध है। अब कुछ लोग तर्क लगाएंगे कि सर दो गुणा दो चार होता है, ठीक है। कुछ लोग तर्क लगाएंगे सर दो प्लस दो चार होता है, और कुछ लोग कहेंगे सर दो का डायरेक्ट स्क्वायर जो है वो चार होता है। तो यहां पे अपने पास कितने तरह के लॉजिक आए? तीन तरह के लॉजिक आए। कितने तरह के लॉजिक आए? तीन तरह के लॉजिक आए, तीनों अलग अलग, है ना। तो वही है लॉजिक का मतलब है तर्क। कितने टाइप के आपके तर्क आते हैं। जैसे मैंने दो का चार से अगर संबंध मैंने बताया है तो इसके अंदर कितने तरह के तर्क आए हैं आपके, वो होता है missing number. सारा जो ये जो सारा का सारा जो चैप्टर है ना दोस्तों, ये चलता है तर्क के ऊपर। आप तर्क कितना कर सकते हैं, आपका जो आईक्यू है वो कितना वर्क करता है, इसके ऊपर ये चलता है। तो चलिए दोस्तों, आज पहली क्लास है इसलिए मैं आपको बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ बताऊंगा, बिल्कुल बेसिक बेसिक फंडे बताऊंगा। लेकिन धीरे धीरे जो है देखो क्लास एक भी मिस मत करना, और धीरे धीरे जो है ये जो लेवल है ये एडवांस होता जाएगा धीरे धीरे, क्योंकि अभी मैंने आपको बेसिक जीरो से स्टार्ट कराया है, लेकिन धीरे धीरे तो हम लोग आगे बढ़ेंगे ना। तो जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा क्रिटिकल होता जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ पहले दिन से क्लास अटेंड करना, ठीक है। कोई इसकी फीस नहीं है क्लास की, बिल्कुल निःशुल्क क्लास है। तो आप लोग अगर दस से पंद्रह मिनट इसको कहीं मान लो आप सफ़र कर रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, उसमें भी अगर आपने बस में बैठ के पढ़ लिया ना तो भी आपको कुछ ना कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। इसमें एक कॉन्सेप्ट जो है वो इस टाइप का आता है दोस्तों। कॉन्सेप्ट इसमें पता है, इसमें हम लोग संबंध ज्ञात करते हैं। मेन जो इसमें काम है वो संबंध का है। सर अभी तो आपने बोला तर्क का काम है, बिल्कुल दोस्तों, अगर हम लोग तर्क लगाएंगे तो कुछ ना कुछ रिजल्ट निकलेगा, और वो रिजल्ट निकाल करके हमें जो है संबंध ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? तर्क निकाल करके हमें संबंध ज्ञात करना है। जैसे कि इस तरह से एक क्वेश्चन आएगा इसके अंदर, जब भी क्वेश्चन आएगा वो इस तरह से आएगा। ये जो दो पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं इसे अपने बोलते हैं अनुपात। हिंदी मीडियम वाले इसे बोलते हैं अनुपात, इंग्लिश मीडियम वाले इसे बोलते हैं रेशो, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले बोलते हैं रेशो, हिंदी मीडियम वाले बोलते हैं अनुपात। अब देखो एक बात याद रखना, जहां पे दो अनुपात एक साथ दिखे वहां पे इसको दो हिस्सों में तोड़ लेना, वहां पे इसको दो हिस्सों में तोड़ लेना। जैसे कि यहां पे दो अनुपात दिखे, एक हिस्सा ये हो गया इस संख्या का और एक हिस्सा ये वाला हो गया इस संख्या का, ठीक है। अब देखो दोस्तों, अब ये दो हिस्सों में टूट गया। अब हम पहले हिस्से का संबंध ज्ञात करेंगे और फिर हम लोग दूसरे हिस्से का संबंध ज्ञात करेंगे, और इन दोनों का जो आपसी संबंध होगा वही इस प्रश्न का उत्तर होगा, वही इस प्रश्न का उत्तर होगा। आगे बात समझ में? देखो मैं दोबारा बता देता हूं। सबसे पहले आपको देखना है भाई ये अनुपात के रूप में दिया है, मतलब ये क्या है, ये आपका प्रश्न है, ये आपका क्या है, प्रश्न है। अब इसका आपको क्या निकालना है, उत्तर निकालना है। और उत्तर के लिए मैंने क्या बताया था, क्या ढूंढो, संबंध ढूंढो। क्या ढूंढो? संबंध ढूंढो। किसके बीच में? दो संख्याओं के बीच में संबंध ढूंढो। अब दो संख्या आप लोग ज्ञात कैसे करोगे, किसका जोड़ा किसके साथ है? तो दो अनुपात देखो कहाँ पे लगे हैं, उससे पहले वाले का जोड़ा, उससे दूसरे वाले का जोड़ा। मतलब इसमें ये ये कह रहा है कि जो ए का बी से संबंध है वही सी का डी से संबंध है, और जो बी का ए से संबंध है वही डी का सी से संबंध है। जैसे कि मैं यूं कह दूं कि एक ही जगह अगर मैं दो, दो लिख दूं, एक ही जगह मान लो मैंने यहाँ पे ये लिख दिया, मान लो ए बी सी और डी, ये मैंने अलग अलग कर दिया, ये मैंने लिख दिया दो अनुपात चार और यहाँ पे मैंने लिख दिया तीन अनुपात नौ। तो इन दोनों में क्या संबंध है? यहाँ पे संबंध निकालने के लिए हम लोग ये देखेंगे, क्या देखेंगे दोस्तों संबंध निकालने के लिए कि यहाँ पे जो डबल अनुपात है उससे पहले वाली संख्या तोड़ दो, उससे दूसरे वाली संख्या तोड़ दो। तो यहाँ पे मतलब एक तो ये हिस्सा बन गया और एक ये वाला हिस्सा बन गया। अब देखो दो का चार के साथ क्या संबंध है कि वही संबंध तीन का नौ के साथ हो, तो यहाँ पे लगाना है वही जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। क्या यहाँ पे लगाना है? तर्क। क्या लगाना है? तर्क लगाना है। यहाँ पे तर्क कैसे लगाएंगे कि अगर मैं करूं, देखो अब देखो तर्क यहाँ पे ध्यान से समझना, अगर मेरे को दो का चार से करना है, मतलब अगर देखो दो प्लस दो भी चार होता है, दो गुणा दो भी चार होता है, दो का स्क्वायर यानी कि वर्ग भी चार होता है। स्क्वायर जिसको नहीं पता, स्क्वायर की भी मैंने क्लास लगा रखी है भाई, बहुत क्लासेस लगाई है मैंने, प्लेलिस्ट में जाके देख लो, स्क्वायर वगैरह की क्लासेस भी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे ये क्या था, यहाँ पे नौ था, है ना। अब देखो, अब यहाँ पे ये देखो, अगर मैं दो प्लस दो वाला कॉन्सेप्ट लगाता हूँ कि दो का चार के साथ संबंध निकालने के लिए मैं दो प्लस दो लगाता हूँ, तो यहाँ भी वही सेम लगाना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट सेम लगाना पड़ेगा। तीन प्लस तीन छः ही हुए, नौ तो हुए नहीं, तो ये तो कॉन्सेप्ट लगेगा नहीं। अब चलो दूसरे कॉन्सेप्ट के ऊपर। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या कहता है? दूसरा कॉन्सेप्ट कहता है कि दो का चार के साथ एक ऐसा संबंध है, क्या दो का वर्ग चार होता है। क्या होता है? दो का वर्ग चार होता है। तो क्यों ना मैं तीन का वर्ग करके देख लूं, कितना होता है? नौ होता है। तो इन दोनों में हमने तर्क लगाया और उत्तर क्या पाया कि इसमें किसका संबंध है? इसमें वर्ग का संबंध है। किसका संबंध है दोस्तों? वर्ग का संबंध है, जिसे इंग्लिश मीडियम के बच्चे क्या बोलते हैं? स्क्वायर। स्क्वायर रूट, स्क्वायर आपने पढ़े होंगे, जिसे इंग्लिश मीडियम के बच्चे बोलते हैं स्क्वायर। तो इसके अंदर जो संबंध है वो किसका है? रूट का, स्क्वायर रूट का है। जो संबंध है वो स्क्वायर का है, वर्ग का है, ठीक है। तो दो गुणा दो चार हो गया, तो सेम संख्या मल्टीप्लाई करो, तीन गुणा तीन नौ हो जाएगा।
आई बात समझ में? तर्क निकालना आया? ध्यान में रखना है, जहां पे दो अनुपात एक साथ दिख जाए वहां पे दो टोटे कर लो। मतलब ये अनुपात खुद चीख चीख के कह रहा है कि दो टोटे करो, दो टोटे करो। कैसे? यहाँ पे दो, एक टोटा ये हो गया और एक टोटा ये हो गया। बिल्कुल देसी लैंग्वेज में समझाऊंगा। एक टुकड़ा ये हो गया, एक टुकड़ा ये हो गया, और अब इन दोनों के बीच में क्या निकालना है? संबंध निकालना है कि इन दोनों टुकड़ों के बीच में संबंध क्या है। आखिर ऐसी क्या मजबूरी थी इन संख्याओं की जो बेचारियों को अलग-अलग होना पड़ा। बीच में एक बड़े से मनुष्य को आना पड़ा जिसका नाम था अनुपात, बहुत बड़ा अनुपात, दो अनुपात एक साथ आ गए, ठीक है ना। ये कॉन्सेप्ट रहता है missing number का। चाहे देखो अब इसमें पता है क्या होता है, reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है, कॉन्सेप्ट आपका बेसिक रहेगा, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ना कॉन्सेप्ट वही रहेगा, लेकिन प्रश्न जो है वो पेचीदा होने स्टार्ट हो जाते हैं, प्रश्न उलझने स्टार्ट हो जाएंगे कि राम ने उस कहा कि उसकी आयु चा-, चालीस वर्ष है और राम की आयु का संबंध सीता की आयु से तीन गुना है, तो बताइए कि राम की आयु तीन वर्ष के बाद में कितनी होगी और वहाँ पे लुप्त संख्या क्या, मतलब ऐसे मैंने आपको उदाहरण दिया, ऐसे ऐसे पेचीदा सवाल आने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। अब कई लोगों देखो जिनको reasoning आती है उनको लग रहा होगा कि सर क्या आप बिल्कुल बेसिक जीरो से पढ़ा रहे हो। देखो मैं, मेरे पढ़ाने का मतलब यह है कि जिसको नहीं प-, आता ना, जिसको जीरो आता है reasoning का आर भी नहीं पता, उसको भी reasoning आ जाए, इसलिए मैं इतना स्लोली पढ़ा रहा हूँ। बाकी इससे तेज पढ़ाना है तो आप लोग मुझे बता देना, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। यहाँ बताओ भाई, मैं कम-, मैं कमेंट सेक्शन का वेट कर रहा हूँ, फटाफट कमेंट करके बताओ, फिर मैं आपको इस, इस क्वेश्चन को हल करके बताता हूँ। यहाँ पे क्या है ये, सबसे पहले देखो स्टेप याद रखो। सबसे पहले बोला गया था हमें कि जहाँ दो अनुपात दिखे उसको दो हिस्सों में तोड़ लो, मतलब कि यहाँ पे ये पूछ रहा है कि दो का नौ के साथ वही संबंध ज्ञात करो जो तीन का किसके साथ हो। यहाँ पे इसका मतलब है यहाँ पे क्या है, वो लुप्त संख्या है। जो हमारा चैप्टर चल रहा है, जो हमारा पाठ चल रहा है, लुप्त संख्या, वो यहाँ पे पूछी गई है। चलो भाई दिमाग के घोड़े दौड़ाओ। दो का नौ के साथ संबंध ज्ञात करना है, और जो संबंध जिस, जो संबंध यहाँ पे जिस पैटर्न पे आया है, जिस संरचना पे आएगा जो संबंध, वही संरचना जो है वो यहाँ पे लगानी है। तो देखो दो का वर्ग अगर मैं करता हूं तो चार हो जाता है, दो की घात तीन करता हूं तो वो आठ हो जाता है, नौ तो फिर भी नहीं बना। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हो गया दो चौके आठ, प्लस एक, ये वाला पैटर्न बन रहा है। चार दूनी आठ प्लस एक कितना हो गया, नौ हो गया, ये पैटर्न भी बन रहा है। अब यही सेम पैटर्न यहाँ पे लगा दो कि तीन गुना चार प्लस एक, तो चार तीन बारह प्लस एक तेरह, ठीक है। जब आप एडवांस पे चले जाओगे ना, जब आप ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा तो आपको अलग अलग पैटर्न लगाने आ जाएंगे। कई लोग इसको ऐसे भी कर रहे हैं, दो का क्यूब किया आठ, यानी कि दो की घात तीन की आठ प्लस एक, तो तीन की घात तीन करो सताईस प्लस एक करो अट्ठाईस, तो मतलब अलग अलग कॉन्सेप्ट। अब आपको ये देखना है कि जो वो ऑप्शन देगा एग्जाम में, जो ऑप्शन देगा उसमें अट्ठाईस है या तेरह है, वो आपको देखना है। जिस दिन आपने पैटर्न पकड़ना सीख लिया, समझ लो missing number चैप्टर आपके बाएं हाथ का खेल हो गया। जैसे कि मान लो आगे मैं क्वेश्चन आपको, इसमें मैंने ऑप्शन दे दिया है ना, ये देखो आप ऑप्शन के हिसाब से आपको मैच करना है कि जो ऑप्शन मैच हो गया वही उसका उत्तर होगा। अब देखो प्रश्न ऐसे देगा कि नीचे दी गई संख्या से लुप्त संख्या ज्ञात करो। ये इतना मतलब आराम से प्रश्न नहीं देगा, लेकिन बेसिक प्रश्न ऐसे ही आएगा आराम से। मतलब क्या है कि ये पूछ रहा है कि लुप्त संख्या ज्ञात करो, थोड़ा सा घुमा के देगा, लेकिन मेनली ऐसे आएगा। बताओ चार का बाईस के साथ वो संबंध होगा जो छः का किसके साथ होगा, ये यहाँ पे पूछ रहा है। चलो जी बताओ फटाफट। देखो अब मैं इसमें बताता हूँ, इसमें आपको दो पैटर्न समझ में आ रहे होंगे। एक, चार पाँच बीस प्लस दो कर दो, बाईस हो जाता है सर। दूसरा, चार का वर्ग सोलह प्लस छः कर दो, बाईस हो जाता है सर। अब देखो, अब यहाँ पे आपको पेन पेपर उठाना है, यहाँ पे आपको पेन पेपर उठा करके कैलकुलेशन करनी है, गणना करनी है। कैसे? सबसे पहले देखो कि ऑप्शन में कौन सी चीज़ फिट बैठ रही है। चार का वर्ग किया सोलह आया, प्लस में छः किया बाईस आया। अब अगर मैं छः का वर्ग करता हूँ छत्तीस आता है, छत्तीस में प्लस का छः किया बयालीस आना चाहिए। क्या यहाँ पे बयालीस है कहीं भी? ये अठारह, ये बत्तीस है, ये चौबीस है, ये पैंतीस है, क्या यहाँ पे बयालीस है कहीं भी? नहीं है। तो ये पैटर्न हो गया हमारा गलत। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि पैटर्न आपका कौन सा सही है कौन सा गलत, इस बात का आपको ध्यान रखना है दोस्तों। मैं मार्कर चेंज कर लेता हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। देखो मैं फिर समझा देता हूँ, चार का वर्ग प्लस छः यानी कि सोलह प्लस छः बाईस, सेम यही पैटर्न लगाना है दोनों साइड में। अब छः का स्क्वायर छत्तीस प्लस छः बयालीस होता है, बयालीस यहाँ पे ऑप्शन में है नहीं, तो मतलब हमारा ये तो गलत है। अब दूसरा कॉन्सेप्ट लगाओ। दिमाग ना मतलब बादाम खाने से इतना तेज नहीं होगा जितना आप जितनी प्रैक्टिस करोगे तब होगा, तो बस प्रैक्टिस करते रहो। दूसरा कॉन्सेप्ट लगाओ, रगड़ो अपने दिमाग को। दूसरा कॉन्सेप्ट मैं बताऊं, देखो चार को अगर मैं पाँच से गुणा कर देता हूँ, चार पाँच बीस प्लस का दो कितना आता है, बाईस आता है। आता है कि नहीं? आ गया। सेम यही पैटर्न यहाँ लगाओ, छः गुणा पाँच प्लस दो, छः पाँच तीस और दो बत्तीस। क्या ऑप्शन में बत्तीस कहीं दिखाई दे रहा है? जी हाँ सर दिखाई दे रहा है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। इसका मतलब क्या हो गया, option number B is the correct answer. देखो आपको, आपको जो ऑप्शन दिया है ना वही बता देगा भाई उत्तर कौन सा है, चीख चीख के बता देगा। जैसे मैंने इसमें पहले पैटर्न लगाया कि चार का वर्ग करो सोलह प्लस में छः कर दो बाईस, तो फिर वही सेम पैटर्न छः पे लगाना पड़ेगा कि छः का वर्ग किया छत्तीस, छत्तीस प्लस छः कर दिया बयालीस, बयालीस यहाँ ऑप्शन में है नहीं, तो पहला तर्क तो हमारा गलत हो गया। फिर हम लोग गए दूसरे तर्क की तरफ कि चार पाँच बीस, बीस में दो जोड़ा बाईस, तो छः पाँच तीस, तीस में दो जोड़ा बत्तीस, बत्तीस यानी कि बी ऑप्शन इसमें करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न, नीचे दी गई संख्या से लुप्त संख्या ज्ञात करें। अब दोस्तों ये जो है ना, ये वाला प्रश्न जो है ये आप लोगों के लिए गृह कार्य है, होमवर्क है। ये मुझे आप लोग होमवर्क किसका करके मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे कि इसका आंसर क्या है सही वाला। ऑप्शन ए है, बी है, सी है, डी है, आप लोग बताओगे। क्योंकि बेसिक में मेरे को, बेसिक में जो पहली क्लास है उसमें मेरे को सिर्फ आपको पैटर्न समझाना था कि क्या होता है लुप्त संख्या, missing number क्या होता है। अब आपके लिए ये क्वेश्चन है, नीचे दी गई संख्या से लुप्त संख्या ज्ञात करनी है आपको। नौ का चौरासी के साथ वही संबंध ढूंढो जो बारह का किसके साथ हो, प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह कौन सी संख्या आएगी, यही आपको ढूंढना है। ठीक है, ढूंढो दया ढूंढो, ढूंढो सालों की ढूंढो, वो वाला सिस्टम हो गया है। अरे कुछ तो पता करो। ये आपके लिए गृह कार्य है। गृह कार्य मैं इसलिए देता हूँ ताकि आप लोग कम से कम, जिसका प्रैक्टिस करने का मन नहीं है, कम से कम एक परसेंट की तो प्रैक्टिस करेगा। और मैथ होगी, reasoning होगी, एफ टी होगी, क्वांट्स होगी, ये ना जितनी प्रैक्टिस करोगे, जितना आप हाथ चलाओगे पेन कॉपी लेकर के, उतना सही होगा। बताओ आप फटाफट, नौ का चौरासी के साथ संबंध ज्ञात करो और बारह का ऑप्शन के हिसाब से संबंध ज्ञात करो। मुझे आपके कमेंट का वेट रहेगा, मैं वेट करूंगा कि आप लोगों ने इसको हल करके कमेंट किया या नहीं किया, वो देखेंगे कि आप लोगों से हल हुआ या नहीं हुआ। अगर नहीं होगा तो मैं आपको नेक्स्ट जो क्लास आएगी अपनी, यानी कि क्लास नंबर दो, उसके अंदर कवर करके बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेसिक तरीके से मैंने पढ़ाने की कोशिश की, आपको समझ में आया होगा और मज़ा भी आया होगा reasoning करने में। अगर मज़ा आया तो यार प्यारा सा लाइक कर दो और इस क्लास को दबा करके शेयर कर दो, ताकि जिसको reasoning, देखो मेरी एक ही मुहिम है, जिसको reasoning का आर नहीं आता उसको reasoning का धुरंधर बनाना है अपने को। चाहे अपने को तीन महीने लगे चाहे छः महीने लगे, अब बस ठान लिया यार कि अपडेट के साथ ना क्लासेस भी आनी चाहिए।
यार चैनल का नाम ही reasoning से स्टार्ट हो रहा है, sharma reasoning classes. मैंने स्टार्ट ही reasoning की क्लासेस से किया था ये, ठीक है। तो आपका सपोर्ट और भाईचारा बना रहा तो ऐसे ही बैक टू बैक कंटेंट लाते रहेंगे। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। मुझे आपके कमेंट का वेट रहेगा प्यारे दोस्तों, कमेंट आपका जरूर आना चाहिए यार, पढ़ाने का मज़ा तभी आता है जब आप लोग कमेंट करते हो, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।